जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का आज के इस बेहतरीन से सेशन में एक बार फिर से स्वागत है और आप सभी को मेरा नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and very good morning to all. सभी को गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल? चलिए तो जल्दी से जुड़ जाइए आज की इस क्लास में, आज के इस बेहतरीन से सेशन में, क्योंकि आज का टॉपिक होने वाला है बहुत ही जबरदस्त, जिसका नाम है Mathematical Operators, यानी कि गणितज्ञ चिन्ह। चलिए तो एक बार आइए, पहले आप सभी जुड़िए सेशन में, फिर हम बात करेंगे आज के सेशन की। मैं भी एकदम ठीक, बढ़िया, एकदम बिंदास, है ना। तो कल भी आपकी क्लास हुई थी और कल संडे में क्लास ली थी मैंने आपकी, तो जिन्होंने भी कल वाली क्लास नहीं अटेंड की है, है ना, तो वो सभी जो है कल वाली क्लास अटेंड जो है वो आवश्यक कर लीजिएगा। और कल का जो टॉपिक था वो डाइस था, जिसमें कि कल हमने ओपन डाइस को कवर किया था, ओपन डाइस को कवर किया था और मिसिंग डाइस को भी कवर किया था, है ना। सो मिसिंग डाइस और ओपन डाइस दोनों ही जो है मैंने कल कवर किए थे, आप सभी को बहुत ही बेहतर तरीके से समझाने की कोशिश पूरी की थी, ठीक है। क्लॉक की डीपीपी में कुछ एरर है थी, कल एक स्टूडेंट का मैसेज आया, then उसके बाद जो क्लॉक का सेकंड डीपीपी थी वो मैंने ठीक करवा दी है, ठीक है। तो अपडेट हो गई होगी, अगर नहीं हुई हो तो आप मुझे इन्फॉर्म कर देना टेलीग्राम या इंस्टाग्राम के माध्यम से, ठीक है। कभी भी अगर आप डीपीपी लगाते हो, वैसे तो डीपीपी काफ़ी चेक होने के बाद जाती है, लेकिन फिर भी कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ टाइपिंग एरर रह जाती है, ठीक है। तो अगर कोई टाइपिंग एरर आपकी कभी-कभी आपको लगे कि डीपीपी में कोई टाइपिंग एरर है तो आप इन्फॉर्म कर दिया करो मुझे, ठीक है, मैं उसको ठीक करवा दूँगा तत्काल प्रभाव से। टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर कहीं भी आप मुझे मैसेज करके एक बार बता दिया करो, सर इस वाली डीपीपी में ये वाली टाइपिंग एरर है, तो जैसे ही मुझे पता चलेगा मैं उसको ठीक करवा दूँगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल। तो चलो अब हम आज के टॉपिक पर आते हैं। हमारे आज के टॉपिक का नाम है Mathematical Operators, यानी कि गणितज्ञ चिन्ह। टोटल मिलाकर चार गणितज्ञ चिन्ह होते हैं। एक होता है एडिशन, टोटल मिलाकर चार ही गणितज्ञ चिन्ह होते हैं। एक होता है एडिशन, एक होता है सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन की स्पेलिंग लिखना जरा कमेंट में, और एक होता है मल्टीप्लिकेशन, एक होता है मल्टीप्लिकेशन और एक होता है आपका डिवीजन, एक होता है आपका डिवीजन। तो ये चार गणितज्ञ चिन्ह होते हैं आपके, ठीक है। एडिशन मतलब प्लस, सब्ट्रैक्शन मतलब माइनस, मल्टीप्लिकेशन मतलब मल्टीप्लाई और डिवीजन मतलब डिवाइड। तो ये चार गणितज्ञ चिन्ह होते हैं जिनका काम है, ठीक है। ये चार गणितज्ञ चिन्ह होते हैं जिनका काम है, सही है। अपने टी शर्ट के पीछे इंसेक्ट है, कहां पर?
सही में मजाक कर रहे थे, मजाक कर रहे हो ना, कुटोगे मेरे से, ठीक है। कलर्स वाला क्यूबॉइड मैं अलग से कराऊँगा, मिसलेनियस पार्ट में डाल दिया है मैंने, ठीक है। वो मैंने ना क्यू उसमें नहीं कराया, वो डाइस में, उसे मैं अलग से ही करा दूँगा। ये तुम लोग ने ना शैतानियाँ बहुत करनी है। देखो कितने बच्चे सब्ट्रैक्शन की स्पेलिंग गलत लिख रहे हैं, कितने बच्चे जो हैं वो सब्ट्रैक्शन की स्पेलिंग गलत लिख रहे हैं। सब्सट्रैक्शन नहीं होता है, क्या होता है? सब्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। क्या होता है? सब्ट्रैक्शन होता है, सही है। तो सब्सट्रैक्शन नहीं होता, सब्ट्रैक्शन होता है, ध्यान रखिएगा हमेशा इस बात को। तो सब्ट्रैक्शन कहलाता है S U B T R A C T I O N, not subtraction, okay. चलिए, तो इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण काम है वो है बोडमास का। बाकी ये वाला जो टेलीग्राम ग्रुप है ना, इसको ज्वाइन कर लेना। मैंने कहा आपको जैसे कभी कोई डीपीपी में लगता है कि एरर है, है ना, सॉल्यूशन में एरर है, ऑप्शंस में एरर है या क्वेश्चन में एरर है, तो आप जो है वो यहाँ पर मुझे टेलीग्राम पर भी भेज सकते हो। और ये जो अप्रैल फूल बना रहे हो बेटा, तुम्हारा ज़िंदगी अप्रैल फूल बना रही है, तुम मेरा क्या बनाओगे, हैं? चलो तो <clears throat> देखो, Mathematical Operators में सबसे जो महत्वपूर्ण काम है वो है बोडमास। किसका भैया? बोडमास। बोडमास का फॉर्मूला आप लोगों ने पांचवी कक्षा में पहली बार सीखा होगा कि what is BODMAS. तो बोडमास का मतलब होता है बी फॉर ब्रैकेट, बी का मतलब होता है ब्रैकेट, और ब्रैकेट भी कई तरीके के होते हैं आपके, ठीक है। सबसे पहले आपका ये वाला ओपन किया जाता है, फिर इस ब्रैकेट को ओपन किया जाता है, फिर सबसे लास्ट में ये वाला ब्रैकेट ओपन किया जाता है, ठीक है। ऑफ का मतलब, ओ का मतलब होता है काइंड ऑफ ऑफ। ऑफ में क्या-क्या चीजें आती हैं? ऑफ में आती हैं आपकी मल्टीप्लाई या फिर स्क्वायर या फिर क्यूब, ठीक है, सही है। फिर डी का मतलब होता है डिवाइड, एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई, ए का मतलब होता है एडिशन और एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन यानी कि घटाना। तो इस तरीके से ये जो है वो आपके होते हैं। हाँ, कुछ जगह we BODMAS वो मैथ्स में बोला जाता है क्योंकि वर्निकुलर लगा होता है। हमारे Mathematical Operators में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आता जिसपे वर्निकुलर लगा हुआ हो, ठीक है। तो ये इसलिए हम we BODMAS का यूज़ नहीं करते, हम बोडमास का यूज़ करते हैं। तरुण, अगर आपने नया बैच ज्वाइन किया तो आप पहले पुराने लेक्चर्स को कवर कर लो, फिर लाइव क्लासेस देखना, नहीं तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ नहीं आएगी, वो ट्यूनिंग नहीं बनेगी, है ना। क्योंकि अब हम स्पीड में चलते हैं, पहले हम बड़े आराम से चलते थे, तो ट्यूनिंग बनाने में समय लगता है। तो आप स्टार्टिंग से लेक्चर देखो, एक ट्यूनिंग बन जाए, उसके बाद आप लाइव करना।
ठीक है, तो वी बोर्ड मास मतलब यही होता है। चलो एक क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे दो आप सभी। यहाँ पर कह रहा है कि छत्तीस ऑफ तीन plus nine square divide by three multiply by seven minus forty nine. बताओ जरा आंसर कितना आएगा इसका, इसका आंसर बताओ कितना आएगा। बार वाले क्वेश्चन जो है वो मैथ्स में आते हैं, मैं मानता हूँ आपकी बात, बार वाले क्वेश्चन रीजनिंग में नहीं आते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन कैसा आएगा मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। वो तो मैं बोर्ड मास सिखा रहा हूँ इसलिए क्योंकि बोर्ड मास की जरूरत पड़ती है उसमें, नहीं तो बोर्ड मास तुम्हें सिखाने का कोई तात्पर्य थोड़ी ना है। बोर्ड मास तो तुम्हें पांचवी क्लास से आता है, ठीक है। मैं तो रीजनिंग सिखाने आया हूँ, तुमको मैथ्स थोड़ी ना सिखाने आया हूँ, या मैं बोर्ड मास थोड़ी ना सिखाने आया हूँ। अब देखो अलग अलग आंसर क्यों आ रहे हैं। आप सभी एक ही क्लास में पढ़ रहे हो, सभी को मैथ्स आती है, फिर भी अलग अलग आंसर आ रहे हैं, तो ये तो गलत है। गलत क्यों है अब देखो मैं बताता हूँ, गलत क्यों है देखो मैं बताता हूँ। यहाँ पर कह रहा है छत्तीस ऑफ थ्री मतलब हो गया वन जीरो एट। सबसे पहले हमें बोर्ड मास में ऑफ सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर ब्रैकेट तो है नहीं। चलो फिर नाइन का स्क्वायर मतलब eighty one divided by three into seven minus forty nine, सही है। अभी हो गया कितना one zero eight plus eighty one divided by three into seven minus forty nine. इसको सॉल्व किया तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपका तीन दूनी छः और सात तिया इक्कीस, तो हो गया वन जीरो एट प्लस सात सत्तर उनचास का नौ कैरी चार, सात दूनी चौदह और चार अट्ठारह माइनस फोर्टी नाइन, माइनस किया कितना हो गया वन फोर्टी, तो one zero eight plus one four zero, तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपका टू फोर्टी एट। तो इसका आंसर होना चाहिए था two forty eight by using BODMAS, ठीक है। सिंगल लाइन कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए, सिंगल लाइन कैलकुलेशन आपको करनी आनी चाहिए स्वयं से, सही है। पूनम का बत्तीस आ रहा है, राकेश का सत्ताईस आ रहा है, विप्लव का एक दो सौ अस्सी आ रहा है, प्रीति का एक सौ अड़तीस आ रहा है, पूर्णिमा का दो सौ अट्ठारह आ रहा है, ठीक है। तो आप लोगों की कैलकुलेशन इसका मतलब बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, कमज़ोर नहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर। बुरा मत मानना, मैं आपको सच बता रहा हूँ। आपको अगर अपनी मैथ्स अच्छी करनी है, मैंने शायद आपको पहले भी ये बात बताई थी या नहीं बताई आपको आज तक, अगर आपको अपनी मैथ्स अच्छी करनी है, मैथ्स वाले टर्म में, रीजनिंग वाले में नहीं, रीजनिंग में तो एक आध चैप्टर में चलो कैलकुलेशन हल्की फुल्की लगती है। अगर आपको अपनी मैथ्स अच्छी करनी है तो एक सीबीएसई क्लास की फिफ्थ क्लास की मैथ्स की किताब लेना। कौन सी क्लास की? पांचवी वाली, ठीक है। उसमें अपने आप को जो है ना वो मत समझना, इंफीरियर मत समझना, ये मत सोचना कि यार पुलकित सर जो है वो मतलब ये कहेंगे आ, मतलब कह रहे हैं हम बताओ पांचवी क्लास की किताब लें, ठीक है। तो पांचवी क्लास की मैथ्स की किताब ले लो और उसमें जितनी भी कैलकुलेशन आपको दी गई होंगी वो कैलकुलेशन आपको कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है, सो that आपको बहुत सारी चीजें अपने आप समझ में आ जाए। सही है, चलिए बहुत बढ़िया। तो अब हम क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, बनाइए। सो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, देखिए कि क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है। कह रहा है कि यदि यहाँ पर सभी सिंबल्स का एक मीनिंग दिया गया होगा और आपको उसके बाद इसका जो है वो बताना है कि अर्थ जो है वो क्या आएगा, ठीक है। बेटा बोर्डमास में ऐड और सब्ट्रैक्ट आप दोनों कर सकते हो, ऐड और सब्ट्रैक्ट एक साथ कर सकते हो, ऐड और सब्ट्रैक्ट करने में कोई समस्या नहीं है। दोनों को ऐड करके सब्ट्रैक्ट करोगे तब भी बात वही है। मल्टीप्लाई और डिवाइड भी अगर साथ में दिए गए तो पहले आप डिवाइड कर सकते हो, चाहे पहले आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। बेटा हिंदी मीडियम वाले भी यही करें, पांचवी क्लास की मैथ्स की किताब ले लें, ठीक है। सीबीएसई बोर्ड मैंने इसलिए बोला क्योंकि पांचवी क्लास की हिंदी मीडियम वाली लेना चाहो हिंदी मीडियम वाली ले लो। अब हिंदी मीडियम वाली का मुझे आइडिया नहीं है कि उसमें क्या दिया गया है क्या नहीं दिया गया है ना, क्योंकि अभी मैं ट्यूशन पढ़ा रहा था बीच में, तो जो मेरा एक कज़न है, चाचा जी का बेटा है, तो वो फिफ्थ क्लास में है, तो मैं उसको पढ़ा रहा था, ठीक है। तो मैं जब उस दिन पढ़ा रहा था तो उसकी फिफ्थ क्लास की मैथ की कैलकुलेशन मुझे अच्छी लगी, उसमें सारी चीज़ें दी गई थी, मतलब जो कैलकुलेशन हमें आनी चाहिए बेसिक, तो मैंने इसीलिए बोला। अगर आपकी इच्छा है कोई सी भी लो। सजाउद्दीन खान सर ने तो सब करा ही दिया है बेटा, तुमने कितना किया ये डिपेंड करता है ना, तुम्हारी कैलकुलेशन अच्छी नहीं है तो मैंने बोला है, अच्छी है तो कोई ज़रूरत नहीं, कोई ज़बरदस्ती थोड़ी ना है कि पुलकित सर ने कहा है तो करना ही है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। अब यहाँ पर होता क्या है कि देखो मैथ्स में तो ये सारी चीज़ें नहीं दी गई होती है, मैथ्स में ये दिया गया होता है। अब यहाँ पर इनकी मीनिंग इंटरप्रेट करके इसको सॉल्व करना है, सही है कि जैसे डॉलर का यहाँ पर अर्थ है प्लस, हैश का यहाँ पर अर्थ है माइनस, एट द रेट का यहाँ पर अर्थ है मल्टीप्लाई और स्टार का यहाँ पर अर्थ है डिवाइड, ठीक है। अब ये मीनिंग्स को यहाँ पर पुटअप कर दो, जैसे डॉलर की जगह प्लस लिख दो, एट द रेट की जगह मल्टीप्लाई लिख दो, हैश की जगह माइनस लिख दो और स्टार की जगह डिवाइड लिख दो, ठीक है। इन वैल्यूज को यहाँ पर पुटअप कर दो। इन वैल्यूज को पुट करने के बाद आप देखो कितना आएगा आपका, सोलह गुणा चार पंजे बीस, ठीक है, सोलह प्लस चार पंजे बीस माइनस आठ नेम बहत्तर, भाई बहत्तर को आठ से डिवाइड करोगे नौ आएगा ना, आठ ने बहत्तर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर सॉल्व किया तो कितना हो गया, सोलह बीस छत्तीस, छत्तीस में नौ गए तो छत्तीस में नौ गए यानी कि हो गया सत्ताईस। सो आपका जो आंसर है वो कितना बना, ट्वेंटी सेवन बना, दैट इज ऑप्शन बी. कितना बना, ट्वेंटी सेवन बना, दैट इज ऑप्शन बी. तो ये है टाइप वन क्वेश्चन। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होते हैं, डायरेक्ट वैल्यू पुट करनी होती है और आपको आंसर मिल जाता है, ठीक है। यूपीएसआई, यूपी कांस्टेबल दोनों में आते हैं, ठीक है, और आपके एसएससी, रेलवे इनमें भी आते हैं, बिहार एसआई, बिहार दरोगा, बिहार कांस्टेबल इनमें भी आते हैं, रेलवे के एएलपी, ग्रुप डी, एनटीपीसी हर एक जगह आते हैं। तो ये वाले जो क्वेश्चन है ये कोई एग्जाम ऐसा नहीं हो जिसमें नहीं आते। सीएचएसएल के, जीडी के, एमटीएस के, सीपीओ के, सीपीओ में तो चार चार पांच पांच क्वेश्चन आ जाते हैं इस टॉपिक से। तो ये टॉपिक ऐसा है जो हर एग्जाम में आता है, ठीक है, सही है। तुषार कांता राउत, मैं देख लूंगा बेटा भाई कोडिंग डिकोडिंग के डीपीपी भी। तो यहाँ पर तिहत्तर परसेंट बच्चों ने सही आंसर दिया था, बाकी को जल्दी थी शायद किसी और चीज में, इसीलिए गलत आंसर दे गए होंगे। चलिए कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, बनाइए, करिए। हाँ, एसएससी जीडी में भी आएगा, सब में आता है बेटा इससे क्वेश्चन, हर एक एग्जाम में आते हैं इससे क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं। एंट्रेंस एग्जाम दोगे ना बीएड बीटीसी वाले, उसमें भी आते हैं, सब में ही आते हैं इससे, कोई ऐसा एग्जाम है ही नहीं जिसमें इससे क्वेश्चन ना आता हो। कह रहा है जी डिवाइड को मल्टीप्लाई लिख दीजिए, तो जहां डिवाइड दिख रहा हो वहां पर क्या लगा दो, मल्टीप्लाई। जहां डिवाइड दिख रहा हो वहां पर क्या लगा दो, मल्टीप्लाई। जहां मल्टीप्लाई दिख रहा हो वहां क्या लगा दो, प्लस। जहां प्लस दिख रहा हो वहां लगा दो माइनस, और जहां माइनस दिख रहा हो वहां लगा दो डिवाइड। सही है, ठीक है। अब देखो ये माइंड ही तो है आपका। अब आप यहाँ पर ये सोचो कि मैं पहले सारा सॉल्व कर लूं फिर ऐड करूं, तो क्या जरूरत है। सोलह और तीन उन्नीस माइनस, अब कोई बच्चा गया पहले मैं पांच को दो से भाग करूं ढाई, और ढाई की गुणा करूं चार से, क्यों मेहनत करनी? अगर ये पाँच बटा दो गुणा चार लिखा है तो इसका मतलब पहले मैं इसको भी तो भाग कर सकता हूँ। दो से दो गया, पाँच दूनी दस आ गया तो कितना बच गया? नौ बच गया। बस खत्म बात, आंसर इज ऑप्शन ए. क्या हो गया? Answer is option A. Calculation को इजी बनाना है यार आपको। अब इजी बनाने के लिए कैलकुलेशंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो केवल 63 परसेंट बच्चों को लगता है कि ये होगा, है ना? बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनको लगता है बी सी डी होगा। क्यों तुक्का लगा रहे हो? सच बताना किस किस ने तुक्का लगाया था। कसम है तुम्हें रीजनिंग की, एग्जाम में क्वेश्चन गलत कर, कर दोगे। जल्दी बताओ किस किस ने तुक्का लगाया था, अपने आप बताओ ईमानदारी से, ईमानदारी से बताओ किस किस ने तुक्का लगाया था, जल्दी से, कसम है तुमको रीजनिंग की, जल्दी बताओ। जिन्होंने नहीं लगाया था उनसे नहीं पूछ रहा हूं मैं, जिन्होंने लगाया था उनसे पूछ रहा हूं। सिंबल चेंज ही नहीं किए, वाह बहुत बढ़िया, चलो अच्छा है बेटा। इस चैप्टर में कुछ ऐसा खास है नहीं इसलिए पोल लगा रहा हूं, वरना कुछ खास होता तो मैं पोल अपने आप ही नहीं लगाता। मैं कभी पोल पर ज़्यादा वैसे भी भरोसा नहीं रखता।
जाते हैं लोग सीरियस।
अरे पच्चीस किलोमीटर तक
नहीं ये हाँ।
गेट निकल गया अभी, गेट निकल गया अभी, अभी निकल गया, मैं आ रहा था एंटर तभी।
हाँ।
तो पच्चीस किलोमीटर का
जगह ही नहीं है वहाँ पे ठीक है सिंगल दी तो रोड है ऊपर का।
सही बात है। सिंबल चेंज करके करना, हाँ बिल्कुल यार, सिंबल तो चेंज करना पड़ेगा दोस्त, क्योंकि दिया गया है। नहीं दिया गया होता तो फिर वो मैथ्स हो जाता, वो सिंप्लीफिकेशन हो जाता, फिर वो Mathematical Operators नहीं बचता। अगर इक्वेशन सिर्फ इतनी दी जाएगी ना, भाई एक बात बताओ, अगर एग्जामिनर आपको इक्वेशन में ये सब नहीं देगा, मान लो एग्जामिनर ने ये सब नहीं दिया, तो फिर ये रीजनिंग थोड़ी ना बची, फिर ये क्या बन गई? अगर ये सिर्फ यही क्वेश्चन आता, सिर्फ इतना सा क्वेश्चन आता, तो ये क्या बन जाता? ये बन जाता सिंप्लीफिकेशन। ये क्या बन जाता? ये बन जाता सिंप्लीफिकेशन, यानी कि सरलीकरण। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन आता, लेकिन ये नहीं है क्वेश्चन, क्वेश्चन में ये सारी कहानियां दी गई हैं, और जब ये दी गई हैं तो इसीलिए ये चीज आपको बनानी पड़ेगी।
ठीक है, देखो, कह रहा प्लस का अर्थ है डिवाइड तो सो that plus की जगह डिवाइड लगाओ। कह रहा है डिवाइड का अर्थ है माइनस तो डिवाइड की जगह माइनस लगाओ। कह रहा है माइनस का अर्थ है मल्टीप्लाई माइनस की जगह मल्टीप्लाई लगाओ, और मल्टीप्लाई का अर्थ है प्लस तो मल्टीप्लाई की जगह प्लस लगाओ। ठीक है, सही है। अब यहाँ देखो twelve divided by six is two minus three two six plus eight तो कितना हो गया? ये हो गया आपका आठ दो दस दस में चार गए, दस में चार गए कितना बचा? सॉरी दस में छह गए तो कितना बचा? चार बचा। यानी कि आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी। आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन सी। सो सी बिल्कुल ठीक है सिक्सटी नाइन परसेंट का। बाकी लोग तुक्केबाजी पर भरोसा करे हुए हैं अभी भी। चलो बढ़िया है, good, nice, very nice. Aditya Mishra depend करेगा, मैं बता दूँगा, अगर कुछ होगा तो डेफिनेटली बता दूँगा, परेशान मत हो बिल्कुल भी। नहीं तो प्रैक्टिस क्लास के लिए सबसे बेहतर होता है वाईटी। आप मेरी यूट्यूब वाली प्रैक्टिस क्लास ज्वाइन कर सकते हो, उससे आपकी प्रैक्टिस होनी शुरू हो जाएगी, वो आप अभी से भी कर सकते हो। ठीक है, अगर आपकी पहली क्लास है तो welcome है सर आपका। आप पढ़िए, अब इस इंतज़ार में मत रहिए कि फूलों की माला बरसेगी, पढ़ाई करिए। मैं तो कहूँगा पहले रिकॉर्डेड सेशंस कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद लाइव करिएगा। भाई साहब अभी यही डिस्कस हो रहा था आज सुबह, मैं नितिन सर को भेजा कि लोग हरिद्वार ऋषिकेश घूमने जा रहे हैं, इतनी जनता जा रही है कि कल हरिद्वार ऋषिकेश में 25 किलोमीटर का जाम था, ये लगा लो। शिवपुरी से लेकर के जो राय वाला जगह पड़ती है वहाँ तक टोटल एक 25 किलोमीटर का स्पैम था जो पूरा जाम था। मतलब गाड़ियाँ खिसक नहीं पा रही थी आगे, और पहाड़ पे गाड़ियाँ खड़ी रहने का मतलब पता है क्या होता है? वाइब्रेशन। उसी से तो पहाड़ों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। इतनी जनता जाग क्यों रही है, हमें तो यही समझ नहीं आ रहा। इस पे भी ना सरकार को नियम बनाना चाहिए कि भैया हरिद्वार के आगे सिर्फ पर डे इतने लोगों की एंट्री होगी, इससे ज़्यादा कार एंट्री नहीं होगी। एएलपी का स्कैम कब तक होगा? स्कैम कब क्या होता है, मतलब कौन सा स्कैम करा रहे हो यार? कह रहा प्लस को माइनस लिख दीजिए, प्लस को माइनस कर दीजिए, माइनस को मल्टीप्लाई तो माइनस को मल्टीप्लाई, डिवाइड को प्लस तो डिवाइड को प्लस, और मल्टीप्लाई को डिवाइड तो मल्टीप्लाई को डिवाइड कर दीजिए। कितना हो गया? पाँच तिया पंद्रह माइनस पाँच दूनी दस प्लस पाँच, तो पंद्रह पाँच बीस और बीस में दो गए, कितना बचा? हे प्रभु, कह रहा प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, माइनस का मल्टीप्लाई, माइनस का मल्टीप्लाई और डिवाइड का प्लस तो डिवाइड का प्लस और मल्टीप्लाई का डिवाइड तो मल्टीप्लाई का डिवाइड। पाँच दिया पंद्रह माइनस दो प्लस पाँच, तो पंद्रह और पाँच, अच्छा पैंतालीस होगा ना, सॉरी ये पंद्रह तिया पैंतालीस और पाँच हो गए पचास, पचास में दो गए तो अड़तालीस, पचास में दो गए तो कितने हो गए अड़तालीस, कितने हो गए अड़तालीस। अच्छा एग्जाम कब होगा? एग्जाम की स्पेलिंग ये कब से हो गई? एस सी ए एम, ये कौन सी स्पेलिंग है एग्जाम की? ये ये कौन सी स्पेलिंग है? नई बनाई है क्या? मतलब ये तो कहीं से कहीं तक भी नहीं दिख रही। एग्जाम लिख देते है ना, ऐसे लिख देते तब भी समझ आ जाता। ऐसे एग्जाम की स्पेलिंग ये होती है, ठीक है, लेकिन ये भी लिख देते तो भी समझ आ जाता यार ये तो स्कैम ही लिखा जाएगा, ये तो स्कैम पढ़ा जाएगा भाई, ये तो किसी भी तरीके से एग्जाम पढ़ा ही नहीं जा सकता किसी भी कीमत पे यार। इतना दिमाग, इतना रीजनिंग भी लगा लूँ ना मैं तो स्कैम को एग्जाम नहीं पढ़ पाऊँगा भाई मैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, सेवेंटी नाइन परसेंट। अब ये वाला जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में स्किपेबल होता है। एग्जाम में इस क्वेश्चन को स्किप किया जाता है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम में इस क्वेश्चन को जो है, कोई एग्जाम कब होगा कुछ नहीं पता, सिर्फ सरकार बता सकती है, ना मैं बता सकता ना कोई और टीचर बता सकता, सिर्फ सरकार बता सकती है। सरकार से पूछा करो कब होगा पेपर, क्योंकि कब कौन सा पेपर इनका मन कर जाए चेंज कर दें, कुछ नहीं भरोसा। पढ़ो, अपनी तैयारी पूरी रखो, जब भी पेपर हो जाके दे देना, ठीक है। चलो ये वाला जो क्वेश्चन होता है ये एग्जाम में हमें स्किप करना होता है, ठीक है। स्किप इसलिए करना होता है कि बहुत टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, लेकिन अगर सर हमारे पास समय बचे तो इसको करना है, बिल्कुल करना है, ठीक है। दो ऑप्शन होते हैं, या तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल लास्ट में करना होता है या इस क्वेश्चन को स्किप करना होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन लेके जाता है डेढ़ से दो मिनट, ठीक है। ये क्वेश्चन लेके जाता है डेढ़ से दो मिनट। चलिए तो मैं आपको दे रहा हूं इसके लिए डेढ़ मिनट, आप मुझे सॉल्व करके बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। आप मुझे सॉल्व करके बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। मंजेश यादव, अभी सुबह सुबह तो आप कह रहे थे अभी अभी दस मिनट पहले कि आज आपकी पहली क्लास है, कल ही एग्जाम करा दूं फिर आपका, पढ़ लो यार।
अब यहाँ पर देखो मीनिंग्स दिए गए हैं, फिर आपको ऑप्शन दिया गया है एंड then आपको ऑप्शन सॉल्व करना है। जनरली ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पर वैल्यू रिपीटेटिव दिखे, वो आपका आंसर होता है। अब वैल्यू रिपीटेटिव कहाँ दिख रही है? ऑप्शन डी में। वही आपका आंसर होगा। चेक कर लेना चाहे। देखो, कह रहा है कि एल का अर्थ है डिवाइड यहाँ पर सभी मीनिंग्स को यहाँ पर लिख लो इधर। कह रहा है कि एल का अर्थ क्या है? डिवाइड है, ठीक है। फिर कह रहा है कि एम का क्या है? मल्टीप्लाई है। एम का क्या है? मल्टीप्लाई है। फिर कह रहा है कि पी का क्या है? प्लस है। और क्यू का क्या है? माइनस है। आ जाओ क्वेश्चन पे। कह रहा है बत्तीस पी तो बत्तीस पी का मतलब प्लस आठ एल एल का मतलब डिवाइड सोलह क्यू का मतलब माइनस चार। तो ये कितना हो गया? बत्तीस में चार गए तो अट्ठाईस बचे। अट्ठाईस प्लस एक बटा दो। एलसीएम ले लिया आपने दो, है ना? तो अट्ठाईस दूनी छप्पन, कितना हो गया? अट्ठाईस दूनी छप्पन छप्पन प्लस एक तो हो गया सत्तावन बटा दो। कितना हो गया? सत्तावन बटा दो। हमको चाहिए तो तीन बटा दो तो ये तो नहीं आया। कितना आ रहा है? सत्तावन बटा दो आ रहा है। क्या आ रहा है? सत्तावन बटा दो आ रहा है तो ये तो होगा नहीं। फिर उसके बाद है यहाँ पर सिक्स एम एम का मतलब क्या है? मल्टीप्लाई एटीन क्यू का मतलब क्या है? माइनस ट्वेंटी सिक्स एल का मतलब क्या है? डिवाइड बाई थर्टीन और पी का मतलब क्या है? प्लस सेवन तो ये हो गया दो बार में, ठीक है। तो ये हो गया छः ये हो गया कितना आपका? आठ छः अड़तालीस का आठ, कैरी चार, छः कम छः और चार दस, एक सौ आठ, और ये हो गया माइनस दो प्लस सात इज़ माइनस पाँच, इज़ प्लस पाँच। तो ये हो गया आपका एक सौ तेरह। ये कितना हो गया? एक सौ तेरह। यहाँ पर एक सौ तिहत्तर आ रहा है तो ये भी नहीं होगा। यहाँ आ जाओ। इलेवन एम तो इलेवन एम के मतलब क्या है? मल्टीप्लाई थर्टी फोर एल का मतलब है डिवाइड सेवनटीन क्यू का मतलब है आपका माइनस एट एल का मतलब है डिवाइड थ्री। अब आप इसे सॉल्व कर लो। सत्रह दूनी चौंतीस तो ये कितना हो गया? ग्यारह दूनी बाईस माइनस आठ बटा तीन तीन एलसीएम ले लिया तो हो गया छियासठ माइनस आठ, छियासठ में आठ गए तो चौवन। चौवन, छियासठ में आठ गए तो सॉरी अट्ठावन अट्ठावन बटे तीन। तो यहाँ पर अड़तीस बटा तीन आ रहा है, जबकि आ कितना रहा है इसको सॉल्व करके अट्ठावन बटा तीन। तो यानी कि ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। यानी कि ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। तो दैट लास्ट ऑप्शन है दैट ऑप्शन नंबर डी जो कि हमारा आंसर बनेगा। क्या बनेगा? ऑप्शन डी कैसे बनेगा? देखो नाइन पी का मतलब प्लस नाइन एल का मतलब डिवाइड तो डिवाइड फिर उसके बाद नाइन क्यू क्यू का मतलब माइनस नाइन एम मतलब मल्टीप्लाई नाइन ठीक है? तो ये इक्वेशन हो गई। अब आप इस इक्वेशन को देखोगे तो इसको सॉल्व करोगे तो ये एक हो गया। नौ और एक दस माइनस नौ नेम इक्यासी और दस में इक्यासी गए तो माइनस का इकहत्तर आ गया। तो माइनस का कितना आ गया? माइनस का जो है वो इकहत्तर आ गया। तो यहाँ पर आपका आंसर कितना आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा। यहाँ पर आपका आंसर कितना आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा। सही है? ऑप्शन नंबर डी आएगा। सही है? सो यहाँ पर आपका आंसर कितना आएगा? ऑप्शन नंबर डी आएगा। इस क्वेश्चन की कोई ट्रिक नहीं होती यार दोस्त। इसका मैंने क्या कहा? दो ही तरीके हैं। या तो ये क्वेश्चन हमें एग्ज़ाम में स्किप करना है, अगर हमारे पास टाइम नहीं है। और टाइम है तो सबसे लास्ट में अटेम्प्ट करना है। सबसे लास्ट में अटेम्प्ट करना है, क्योंकि समय नहीं खराब करना हमें वहाँ। वहाँ पर समय बहुत महत्वपूर्ण होता है और ऐसा क्वेश्चन डेढ़ से दो मिनट लेके जाता है। मिनिमम डेढ़ मिनट तो आप मान के चलो, चाहे आप कितनी स्पीड में करो, है ना? अब इतना समय देने के बाद भी 45 परसेंट बच्चे सही दे रहे हैं, बाकी तुक्का लगा रहे हैं। देखो सर, एक बात बताओ, आपसे नहीं हुआ, कोई बात नहीं। दस बच्चों से हुआ, उन दस के आंसर जो आना चाहिए था, ऑप्शन डी आने चाहिए थे, दस के दस के। बात खत्म थी, हंड्रेड परसेंट डी होता। मैं कह रहा हूँ दो बच्चों से हुआ था, वो दो बच्चे ही कमेंट उसमें पोल में आंसर देते, डी ऑप्शन देते। बाकी क्यों तुक्का लगा रहे हो? तुक्का लगा करके गलत बात है, तुक्का नहीं लगाना चाहिए आपको। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट है, बनाइए। तुक्का लगाना गलत बात है, तुक्का क्यों लगा रहे हो? सॉल्व करो। तुक्का क्यों लगा रहे हो यार? सॉल्व करो, सॉल्व सॉल्व करने पर कंसंट्रेशन करो, जो कि तुम नहीं कर रहे हो। चलो बनाओ। मुस्कान लेट आयो, अच्छी बात है, देर आए दुरुस्त आए, अब पढ़ो।
कह रहा है वेन का अर्थ है मल्टीप्लाई सो when की जगह हम क्या लगा देंगे? मल्टीप्लाई कह रहा है वेन का अर्थ है मल्टीप्लाई तो वेन की जगह मल्टीप्लाई कह रहा है विल विल का अर्थ है प्लस तो विल की जगह प्लस यू यू का अर्थ है डिवाइड तो यू का डिवाइड और कह रहा है कि कम कम का अर्थ है माइनस तो कम का minus. When will you come मतलब तुम कब आओगे? है ना वेल विल यू कम तुम कब आओगे? चलो, सही है। अब देखो यहाँ पर कितना हो गया? कह रहा है कि आठ गुणा बारह, कह रहा है आठ गुणा बारह प्लस सोलह बटा दो माइनस दस। सोलह बटा दो मतलब आठ, बारह अट्ठे छियानवे छियानवे माइनस दो यानी कि चौरानवे। तो आपका आंसर कितना बन गया? Ninety four. तो जिनका भी आ रहा नाइन्टी फोर वो बिल्कुल सही है, और जिनका नहीं आ रहा नाइन्टी फोर वो सही कर लीजिए। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है एट्टी वन परसेंट गजब। अब ठीक है, थोड़ा सा अब लगा, हाँ जी पढ़ रहे हो। चलो चलिए अगला है, नेक्स्ट है। तो कह रहा when will you come ji 94 days बाद आएँगे हम, ठीक है। चलिए अब अगले में क्या है, यहाँ पर ना मिस मिसिंग है, वैल्यू मिसिंग है। अब मिसिंग वैल्यू में आपको ये देखना है कौन सा जो है यहाँ पर पुट करके आंसर आ सकता है। अब बताओ कौन सा जो है यहाँ पर पुट करके आंसर जो है वो लाया जा सकता है, बताओ भाई। वैल्यू मिसिंग है, इनकी जगह प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई ये सब लगाना है। देखो प्लस पहला ऑप्शन, पहले ऑप्शन में क्या रहा, प्लस लगाओ माइनस लगाओ मल्टीप्लाई लगाओ, तो हो गया कितना, चौवालीस में अट्ठारह गए तो आंसर नहीं आएगा। दूसरा ऑप्शन मल्टीप्लाई लगाओ डिवाइड लगाओ और माइनस लगाओ, लगाओ भैया, तो तैतीस गुणा ग्यारह बटा तीन माइनस छः, तीन से गया कितना हो गया ग्यारह, तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस में छह गए, तो एक सौ इक्कीस में छह गए कितना होगा एक सौ पंद्रह, एक सौ इक्कीस में छह गए कितना बनेगा एक सौ पंद्रह। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही, ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही बना इसका। क्या बना, ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही बना, ठीक है, बहुत बढ़िया। छप्पन परसेंट बच्चों का सही है। काहे तुक्का लगा रहे हो तुम, सच में मेरे सामने नहीं बैठे, नहीं यार दो चार कुट के जाते। चलिए सही है भैया, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट करिए। भूख लग रही है यार बहुत तेज, पेट बोल रहा है भूख के मारे। कोई ट्रिक नहीं है बेटा, Mathematical Operators में कोई ट्रिक नहीं है, सॉल्यूशन करना ही पड़ेगा। मैथ्स में क्या ट्रिक होती है, सॉल्व करना पड़ेगा, कैलकुलेशन में कोई ट्रिक थोड़ी ना होती है। बहुत बढ़िया शिवानी। देखो यहाँ पर प्लस, अब देखो इस क्वेश्चन को आसान पता है कैसे बना सकते हो, थोड़ा सा लिटिल बिट, जैसे डिवाइड का सिंबल यहाँ पर है, हमें पता है चौदह तीन से भाग नहीं होगा, ठीक है, minus multiply equal to plus, चौदह तिया बयालीस, तो माइनस में बयालीस की वैल्यू है, और पंद्रह में बयालीस गए तो माइनस का सत्ताईस, तो यहाँ हो गया तेईस, तो यानी कि ये भी नहीं हुआ। Plus multiply equal to plus, तो ये हो गया पंद्रह प्लस चौदह तिया बयालीस is equal to तेईस, तो ये हो गया सत्तावन, तो ये भी नहीं हुआ। तो यानी कि यहाँ पर कोई सा भी नहीं है, केवल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्या है? केवल ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है कि नन ऑफ these. ठीक है, क्या है? नन ऑफ these. सही है भैया। तो इसको इक्वेशन को कोई भी जो है वो इक्वल नहीं बना पाएगा। बढ़िया, अगला देखिए, next, the most difficult question of this chapter would be look like this. मैं आपको दो मिनट दे रहा हूँ, दो मिनट में आप सॉल्व करके बताओ कौन सा इसमें सही बनेगा। दो मिनट तो बहुत है, या ढाई दे दूँ, चलो ढाई मिनट बनाओ, कोई बात नहीं। देखो एग्जाम में आपकी इच्छा है, वहाँ पर आप अटेम्प्ट करना चाहो करना, इस लास्ट करना, लास्ट में करना चाहो लास्ट में करना, स्किप करना चाहो स्किप करना, यहाँ तो सॉल्व करो। ये कोई एग्जाम तो नहीं है, ये तो आपकी क्लास है। क्लास में भी नहीं सॉल्व करोगे तो फिर क्या फायदा आपका, क्यों पढ़ रहे हो फिर? पढ़ने का कोई औचित्य है नहीं है। अगर आप क्लास में भी सॉल्व नहीं कर रहे हो तो क्लास में तो सॉल्व करोगे यार। बनाओ, करो इसको।
बाकी जो आपकी आरआरबी एएलपी वाली बुक है है ना, अगर आप लोग ये बुक लेना चाहते हैं तो आप लोग ये बुक जो है वो परचेज कर सकते हैं। और ये बुक जो है वो अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट, पीडब्ल्यू की वेबसाइट, ऐप सब जगह अवेलेबल है। और इसमें जो है वो एक जनरल गाइड के तौर पर आप ये यूज़ कर सकते हो एएलपी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, है ना, जनरल गाइड के तौर पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें चैप्टर वाइज थ्योरी है, प्रीवियस ईयर पेपर है और काफ़ी चीज़ें हैं। चलिए फिलहाल इसका आंसर दीजिए, ये क्या कह रहा है देखिए बताइए। इसमें आया कोई आपका या नहीं? हिंदी में नहीं है। हाँ हिंदी में नहीं है सर, हिंदी में जब आएगी तो आपको बता देंगे, अभी हिंदी में नहीं है। नहीं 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 नहीं, अगर स्किप करोगे तो नेगेटिव मार्किंग में नहीं कटेगा, गलत करोगे तो नेगेटिव मार्किंग जाती है, स्किप में नेगेटिव मार्किंग कभी नहीं जाती। चलो फिलहाल ये सॉल्व करो, आया आप सभी का सॉल्व करके आंसर बताओ जल्दी से क्या आया है, है ना, बाकी बातें बाद में, पहले ये सॉल्व करके बताओ ये क्या आया है इसका आंसर। कह रहा है जी डिवाइड का मतलब है इक्वल टू, डिवाइड का मतलब क्या है इक्वल टू, मल्टीप्लाई का तात्पर्य क्या है लेस देन, प्लस का तात्पर्य क्या है ग्रेटर देन, माइनस का तात्पर्य है मल्टीप्लाई, ग्रेटर देन का तात्पर्य है डिवाइड और लेस देन का तात्पर्य है प्लस और इक्वल टू का तात्पर्य है माइनस। ठीक है, माइनस की जगह प्लस, ग्रेटर देन की जगह डिवाइड, प्लस की जगह ग्रेटर देन, माइनस की जगह मल्टीप्लाई, इक्वल टू की जगह माइनस और माइनस की जगह फिर मल्टीप्लाई और लेस ग्रेटर देन की जगह प्लस, नहीं इसकी जगह divide, plus, sorry plus plus plus. ओम नमः शिवाय। सॉल्व कीजिए इसको, तो कह रहा है one into three is three, three by two is one point five, three by two is one point five greater than one into five is five. तो ये तो यही गलत हो गया क्योंकि सवा जो है वो पाँच से बड़ा नहीं होता। चलो सॉल्व कर लो पूरा, पाँच माइनस तीन यानी कि दो, है ना, और दो प्लस तीन यानी कि चार। तो ये इक्वेशन ऑल दो पूरी जो इक्वेशन है ना सॉल्व होने के बाद ये इस तरह आ रही है और इस तरह इक्वेशन आ रही है तो ए ऑप्शन तो आपका नहीं होगा क्योंकि ए डेढ़ जो है वो छोटा होता है किससे, चार से।
डेढ़ जो है वो छोटा होता है किससे? चार से। ठीक, फिर ऐसे ही बी ऑप्शन पे आओ। कह रहा है कि वन माइनस माइनस का अर्थ क्या है? तो माइनस का अर्थ यहाँ पर है, हमने लिया है मल्टीप्लाई, ठीक है। ग्रेटर का अर्थ क्या लिया है हमने? डिवाइड, ग्रेटर का अर्थ लिया है डिवाइड, प्लस का अर्थ लिया है हमने ग्रेटर, मल्टीप्लाई का अर्थ लिया है हमने लेसर, इक्वल टू का अर्थ लिया है माइनस, और मल्टीप्लाई का अर्थ लिया है हमने फिर लेसर, और ग्रेटर का अर्थ लिया है फिर हमने डिवाइड। ठीक है, अब यहाँ देखो तो यहाँ पर हो गया one into three is three, three divided by two is one point five, तो one point five greater than one बिल्कुल ठीक है, लेस देन पाँच माइनस तीन यानी कि दो, लेस देन ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर ये चीज़ गड़बड़ा गई। क्यों गड़बड़ा गई? क्योंकि दो जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव से बड़ा होता है। तो ये क्वेश्चन क्योंकि इसकी तरफ़ जा रही है, ये क्वेश्चन क्योंकि इसकी तरफ़ जा रही है तो ये तो आंसर होगा नहीं, ठीक है, तो ये तो आंसर होगा नहीं, मतलब बी ऑप्शन भी आपका सॉल्यूशन नहीं होगा। सी ऑप्शन पे आ जाओ, कह रहा है वन इंटू थ्री, इंटू का मतलब है लेस देन, ग्रेटर देन का मतलब है डिवाइड, प्लस का मतलब है आपका ग्रेटर देन, मल्टीप्लाई का मतलब है आपका लेस देन, फिर मल्टीप्लाई का मतलब है लेस देन, फिर माइनस का मतलब है आपका मल्टीप्लाई, और ग्रेटर देन का मतलब है आपका डिवाइड। ठीक है, अब इस इक्वेशन को सॉल्व करो, अब इस इक्वेशन को सॉल्व करो, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? अब ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन क्या कह रही है? कह रही है one less than three divided by two is one point five, चलो यहाँ तक तो इक्वेशन सही है, इज ग्रेटर देन वन, ये यहाँ तक भी ठीक है, इज लेस देन फाइव ये भी ठीक है, is less than one point five, यहाँ पर गड़बड़ हो गई, यहाँ पर क्या हो गई? गड़बड़ हो गई, क्योंकि ये फाइव जो है वो वन पॉइंट फाइव से बड़ा होगा, ठीक है, सही है, ये क्या होगा? ये बड़ा होगा, तो ये भी क्या है आपका आंसर बिल्कुल भी नहीं बना, ये भी क्या है आपका आंसर बिल्कुल भी नहीं बना। तो यहाँ पर जो बना वो बना none of these, that is इनमें से कोई नहीं। मैंने आपको ढाई मिनट दिए थे सॉल्व करने के, ढाई मिनट में सॉल्व आप कर सकते थे। तो निखिल चौधरी, सुभाष, हर्षित, शांतनु, चारों पाँचों तुक्के लगाए थे तुम, लग रहा है पाँच पाँच सेकंड में ये क्वेश्चन नहीं होता, आंसर नहीं आएगा इसका चार पाँच सेकंड में यार। लेकिन जिन्होंने सॉल्व किया वो काबिल तारीफ है, उनके लिए क्लैपिंग है, और जिन्होंने किया उनको, उनकी अंतरात्मा को पता है कि उन्होंने सॉल्व किया होगा, ठीक है। तो जिन्होंने सॉल्व किया बहुत बढ़िया, आप ये मान के चलो, जब अगर आप मेरी बात मान के चलोगे ना, और जब मैं कह रहा हूँ वो चीज़ करते चलोगे, आपका एग्जाम अपने आप निकल जाएगा, ठीक है। लेस देन ग्रेटर देन क्या होता है? लेस देन का मतलब छोटा, ग्रेटर देन का बड़ा। जैसे पाँच ग्रेटर देन थ्री, पाँच तीन से बड़ा होता है, थ्री लेस देन फाइव, तीन पाँच से छोटा होता है। अभी मैंने इसीलिए बोला था कि फिफ्थ क्लास वाली जो किताब है उसमें ये सारी चीज़ें दी गई हैं, लेस देन ग्रेटर देन।
देखो सिलेक्शन लेने वाला कभी शर्माता नहीं है। सिलेक्शन लेने वाला बच्चा इस चीज़ से नहीं शर्माता। यार सर ने कहा पांचवी क्लास की मैथ्स की किताब लगाओ, बताओ हम पांचवी क्लास की मैथ्स की किताब लगाएँगे, हमने तो ग्रेजुएशन कर रखा है। सिलेक्शन लेने वाला बच्चा जो है इन चीज़ों में नहीं बिल्कुल शर्माता है। बेटा एग्ज़ाम से पहले कट ऑफ तो कोई ज्योतिष ही बता सकता है, टीचर नहीं बता सकते, सच में। किसी ज्योतिष को दिखाओ, कुंडली लेकर के जाओ और ज्योतिष को दिखाओ, ज्योतिष बता पाएगा कि कितनी कट ऑफ जाएगी। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ना सिंबल इंटरचेंज करने हैं, मतलब जैसे मल्टीप्लाई प्लस को इधर उधर बदल दीजिए, टू और फोर को बदल दीजिए, है ना, सिंबल को आपस में बदलिए, ठीक है, सिंबल को आपस में बदलिए और सिंबल को आपस में बदल करके ही जो है वो आपका आंसर बनेगा। अब जैसे यहाँ पर ऑप्शन ए क्या रहा है, प्लस और मल्टीप्लाई, तो यानी कि इस जगह पर प्लस कर दो, इस जगह पर मल्टीप्लाई कर दो, टू और फोर यानी कि इस जगह पर टू कर दो और इस जगह पर फोर कर दो, ठीक है, सॉल्व करो, कितना हो गया, सिक्स प्लस चार दूनी आठ, ये हो गया चौदह, और उधर दिया गया है सोलह, तो ये तो आपका आंसर नहीं बना, ये तो आपका आंसर नहीं बना, सही है, ये तो आपका आंसर नहीं बना। दूसरे ऑप्शन पे आओ, कह रहा प्लस और मल्टीप्लाई, यानी कि अगेन यहाँ पर प्लस और यहाँ पर मल्टीप्लाई, दो और छः, मतलब इसे दो कर दो और इसे छः कर दो, ठीक है, तो ये हो गया कितना, दो प्लस छः चौक चौबीस, तो ये कितना हो गया आपका छब्बीस हो गया, और ये सोलह तो नहीं बन सकता, यानी कि जो बी ऑप्शन दे रहे हैं वो भी गलत दे रहे हैं, ठीक है। सी पे आओ, प्लस और मल्टीप्लाई, प्लस और मल्टीप्लाई, कह रहा है चार और छः, तो यानी कि ये चार और ये छः, मतलब सॉरी ये छः और ये चार। तो ये हो गया आपका कितना? चार प्लस छह दूनी बारह विच इक्वल टू सिक्सटीन और सिक्सटीन इक्वल टू सिक्सटीन यानी कि ये होगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही। ये होगा ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही बनेगा। ठीक है तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो यह सही है पच्चीस परसेंट बच्चों का। वाह, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, शानदार। जिसमें तारिणी का तुक्का है, बाकी हितेंद्र है ना, विभूति भूषण, राकेश शांतनु, इन्होंने सॉल्व किया है। दस सेकंड में आंसर नहीं आएगा, इसका मुझे भी पता है। ठीक है, सही। सर क्वेश्चन ही समझ नहीं आया कि यहाँ करना क्या है। क्वेश्चन में यहाँ कुछ नहीं करना था, ऊपर उर्दू भाषा में जो लिखा गया था उसको पढ़ना था कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से प्रत्येक प्रश्न में संकेतों और संख्याओं को में हमारा कौन सा अंतर किसी दिए गए समीकरण को सही करेगा। मतलब जब हम इसको बदल देंगे तो कौन सा जो है वो सही कर देगा, इसको पढ़ करके करना था। ठीक है, छह की जगह पर टेन पॉइंट सिक्स लगा, तो अब इसमें मेरी गलती नहीं है, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेंथ है वो। ठीक है, अगर आपको टेन पॉइंट सिक्स लगा भी था तो फिर आपका आंसर कैसे आ गया? टेन पॉइंट सिक्स से तो आंसर आना ही नहीं था, है ना, फिर तो नन ऑफ दीज हो जाता डायरेक्ट ही। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट बनाइए। चलो कोई बात नहीं, कंफ्यूजन हो गया तो अब इसमें तो नहीं होगा, अगले में मत होना कंफ्यूज। अब भाई मैंने ऑफिशियल राजपूत क्या गलत बोला? आपने पूछा सर <clears throat> मुंबई की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो मैंने सच्ची बात तो बोली कि यार कोई भी टीचर एग्जाम से पहले कट ऑफ नहीं बता सकता, एग्जाम से पहले कट ऑफ केवल ज्योतिष बता पाएँगे। और यूट्यूब पे बहुत सारे ज्योतिष आजकल घूमते हैं जो कट ऑफ बताते रहते हैं, आप उनकी वीडियो देख लो। मैं तो एग्जाम के बाद ही बता पाऊँगा दोस्त। अगर आपको मेरी बात गलत लग रही है तो बिल्कुल गलत, गलत ही सही, क्योंकि कड़वी चीज़ें हमेशा गलत लगती हैं।
अभी मुझे क्या पता कि पेपर का लेवल कैसा आएगा, या मुझे क्या पता पेपर इजी आएगा, टफ आएगा, है ना। और आप अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप प्रीवियस ईयर कट ऑफ देख लीजिए, आरआरबी की वेबसाइट्स पर जाइए, कट ऑफ आपको मिल जाएगी। और कट ऑफ के लिए आपने बैच परचेज नहीं किया होगा, मुझे नहीं लगता आपने बैच इसलिए परचेज किया है कि सर कट ऑफ कितनी जाएगी इस बैच में, आप ये बताइए। उसके लिए यूट्यूब है, यूट्यूब पे डालो आरआरबी मुंबई कट ऑफ, हज़ारों वीडियो आ जाएँगे, देख लो आराम से, ठीक है। पढ़ने के लिए आपने ये बैच लिया है तो इसमें पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए आपको, इधर उधर की बातों पर नहीं। अब यहाँ पर भी देखिए इंटरचेंज करना है, अब बताइए इंटरचेंज करना है, प्लस और डिवाइड क्या रहा है, तो यहाँ पर प्लस ले लीजिए, यहाँ डिवाइड ले लीजिए। दो और तीन क्या रहा है, तो यहाँ पर दो ले लीजिए, यहाँ तीन ले लीजिए, तो कितना हो गया चार और दो छः बटा तीन इज इक्वल टू दो, ऑप्शन ए। अब यहाँ पर एक बात हमेशा याद रखना कि जो इक्वल टू के सामने वाली वैल्यू होती है इसको चेंज नहीं करते हैं, ठीक है, इसको चेंज नहीं करते, इसको चेंज नहीं करते हैं, ठीक है। केवल और केवल लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू चेंज होती है। कौन सी वैल्यू चेंज होती है? केवल लेफ्ट साइड वाली, केवल लेफ्ट साइड वाली वैल्यू चेंज होती है, केवल ये वाली जो है ना ये वैल्यू चेंज होती है, क्योंकि हमें समीकरण को इधर ही सेट करना है, उधर की वैल्यू दी गई है, है ना, उधर की जो वैल्यू है वो आपको दी गई है, आपको जो इक्वेशन है वो केवल ये वाली चेंज करनी होती है। जैसे यहाँ पर दिया गया है प्लस और डिवाइड, तो यहाँ पर केवल यही चेंज होगा दो और तीन। अगर यहाँ तीन लिख दोगे तो वो इक्वेशन गलत हो गई, फिर हम अपनी मर्जी से नहीं करेंगे, ठीक है, हम अपनी मर्जी से जो है ना इक्वेशन चेंज नहीं करेंगे, ध्यान देना इस बात पर। केवल और केवल लेफ्ट साइड वाली इक्वेशन पर चेंज का फर्क आता है, राइट साइड वाली चेंज नहीं होती है, वो ऑलवेज सेम रहती है। तो जैसे इसने कहा प्लस और डिवाइड, तो मैंने कहा प्लस और डिवाइड, इसने कहा दो और तीन, तो मैंने कहा तीन और मैंने कहा दो, तो चार और दो छः बटा तीन यानी कि दो, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो इसका आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन ए जो है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। जो बैच नया परचेज किए हैं, जो अभी अभी आए हैं दोस्त, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, आप क्लास को स्टार्टिंग से देखिए, मतलब ये ये वाली क्लास नहीं, आप बिल्कुल इंट्रोडक्शन से देखिए, तभी आपको चीज़ें क्लियर हो पाएंगी, क्योंकि वो ट्यूनिंग नहीं बनती है। अब मैं थोड़ा स्पीड में चलता हूँ, आज से एक महीने पहले जब मैं बैच में पढ़ा रहा था वो बहुत प्यार प्यार से चलता था, क्योंकि तब इन बच्चों को चीज़ें समझानी थी, अब इन्हें आधी चीज़ें आ चुकी हैं, सो अब हम स्पीड में चल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से मैं इसीलिए कहता हूँ बार बार। चलिए नेक्स्ट, अच्छा इसका आंसर क्या था, ऑप्शन ए बना।
अच्छा चलो वहाँ पर आप चेंज कर देते, अब यहाँ तो चेंज नहीं होगा, बताओ फिर कैसे करते हैं? तो इसीलिए मैंने आपको समझाया कि लेफ़्ट हैंड साइड चेंज होगी केवल, राइट हैंड साइड नहीं। चार की जगह पर दो या तीन क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि जो चीज वहाँ पर चेंज करने के लिए बोला गया है आप उसी को करोगे, अपनी मर्जी से नहीं करोगे, है ना। यहाँ पर अगर दो और चार को बोला गया है तो दो और चार को ही चेंज करोगे, छह को चेंज नहीं करोगे, अपने मन से नहीं करना, जो वहाँ पर बोला गया है उसी को करना है, ठीक है। जो वहाँ पर बोला गया है उसी को करना है, अपने मन से नहीं करना। तो चार की जगह पर दो या तीन नहीं लेंगे, सही है। जैसे यहाँ पर क्या रहा है, मल्टीप्लाई और डिवाइड, तो मैं यहाँ डिवाइड लगा दूँ, मल्टीप्लाई का तो सिंबल ही नहीं है, ठीक है। कह रहा है दो और चार, तो मैं यहाँ दो लगा दूँ और यहाँ चार लगा दूँ, तो छह दूनी बारह माइनस चार, कोई सेंस ही नहीं बना। कह रहा है माइनस और मल्टी डिवाइड, सो माइनस की जगह डिवाइड लगा दो, दो और छः मतलब दो यहाँ और छः यहाँ, तो कितना हो गया चार गुणा दो बटा छः, तो चार दूनी आठ बटा छः, ये भी नहीं बनेगा, तो बी भी नहीं होगा। माइनस को प्लस, तो माइनस को प्लस दो को छः, तो ये दो और ये छः, तो देखो चार दूनी आठ प्लस छः, चार दूनी आठ प्लस छः यानी कि चौदह, और आ भी कितना रहा है चौदह, चाहिए भी कितना चौदह, तो चौदह ही आपका आंसर हो गया, दैट इज ऑप्शन सी. क्या हो गया, ऑप्शन सी बना। Six divide two into three equal to zero बनाओ।
कह रहा है डिवाइड मल्टीप्लाई मतलब यहाँ मल्टीप्लाई यहाँ डिवाइड दो और तीन तो यहाँ तीन या दो। ज़ीरो कभी नहीं आ पाएगा। ज़ीरो आएगा कब? जब तक माइनस यूज़ नहीं होगा। तो मल्टीप्लाई की जगह माइनस टू और सिक्स तो सिक्स और टू डिवाइड होगा नहीं, ये भी नहीं। डी ऑप्शन मल्टीप्लाई की जगह माइनस टू और थ्री तो यहाँ थ्री यहाँ टू। छह बटा तीन माइनस दो तो ये हो गया दो माइनस दो, यानी कि शून्य। शून्य ही यहाँ पर है। तो ऑप्शन डी आपका आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी आपका आंसर होगा। बहुत बढ़िया। आपने वो कहानी सुनी है कभी? मतलब वो आपने दो पंक्तियाँ सुनी है या नहीं सुनी है? कि शून्य पे सवार हूँ मैं बेअदब खुमार हूँ। कि शून्य पे सवार हूँ मैं बेअदब खुमार हूँ, अब मुश्किलों से क्या डरूं, मैं खुद कहर हज़ार हूँ। बहुत ही प्यारी पंक्तियाँ हैं ये दो। अब देखो, जो इसमें के क्वेश्चन है वो तो मैं अभी आपको कराऊँगा ही, है ना, अगर अभी समय बचेगा। अभी मैं थोड़ा सा यूनिक पैटर्न की तरफ़ ले जाता हूँ आपको, क्योंकि इसमें के क्वेश्चन Mathematical Operators के जो आते हैं वो मैंने आपको करा दिए हैं। अगर इस तरीके का क्वेश्चन आए तब क्या करते हैं, यहाँ पर क्या कहना चाहता है समझिएगा। ये पजल वाले क्वेश्चन हैं। ये क्या है? ये पजल वाले क्वेश्चन है। पजल वाले क्वेश्चन कैसे हैं? ये पजल वाले क्वेश्चन है। पजल वाले क्वेश्चन कैसे हैं कि यहाँ पर कह रहा है पांच हैश नौ एट द रेट सात का जो अर्थ है वो बावन है। अब आपको ये बताना है इन तीनों वैल्यूज का किस तरह यूज करके और इन दो सिंबल्स का किस तरह यूज करके बावन लाया जा सकता है। इन तीनों वैल्यूज का और इन दोनों सिंबल्स का किस तरह यूज करके जो है वो बावन लाया जा सकता है। बनाओ। अब देखो, अगर मुझे इन वैल्यूज का यूज करना है तो मैं क्या ये कह सकता हूं कि अगर मैं हैश को तो मल्टीप्लाई से चेंज कर दूं और एट द रेट को प्लस कर दूं तो ये कितना हो जाएगा, पांच ने पैंतालीस हो जाएगा, प्लस सात हो जाएगा, तो पैंतालीस और सात कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। पैंतालीस और सात कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। ठीक है भाई, प्लस मल्टीप्लाई और प्लस से चेंज कर लेते हैं। अब यहां पर आप क्या होगे कि सर फिर यहाँ क्या हो रहा है, अगर यहाँ आप देखोगे तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर भी तो यही चीज है।
यहाँ पर भी तो फिर यही चीज़ है, फिर यहाँ पर ये 89 कैसे आ गया? बताओ भैया। अगर यहाँ पर हम हैश, इसको तो मल्टीप्लाई को प्लस में बदल रहे हैं, इसको मल्टीप्लाई में बदल रहे हैं और ये तीन है तो ये कितना हो गया? नौ दुनी अट्ठारह और तीन कितना हुआ? इक्कीस। अट्ठारह और तीन कितना हुआ? इक्कीस। तो ये माइनस का एटी नाइन कैसे आया फिर? है ना? अब यहाँ देखो, है ना, सात इंटू छः प्लस नौ तो सात छिंग बयालीस बयालीस और नौ तिरपन। सर तिरपन तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो जो आपने लॉजिक सोचा वो तो गलत हो गया। जो आपने लॉजिक सोचा वो तो गलत हो गया, है ना? जो आपने लॉजिक सोचा वो तो गलत हो गया। सात सिंह बयालीस और नौ, सॉरी तिरपन नहीं, नॉट इक्यावन इक्यावन। तो जो आपने लॉजिक सोचा वो तो क्या हो गया? गलत हो गया। वो तो क्या हो गया? गलत हो गया। अब जब ये गलत हो गया तो दूसरा लॉजिक क्या लगे बताओ? अब क्या लॉजिक लगाओगे? सोचो सोचो सोचो, लगाओ लगाओ लगाओ, बुद्धि लगाओ, है ना? सोचो, बताओ, बुद्धि लगाओ, बताओ बताओ, बुद्धि लगाओ। नहीं लगी? क्योंकि ये वाला लॉजिक तो भाई सबने लगा दिया था। ये लॉजिक तो each and every one done with this logic, but बच्चा ये लॉजिक है ही नहीं। जरूरी नहीं होता ना जो आप सोचो वो सही हो। यहाँ से जैसे फाइव हैश नाइन लिखा हुआ है ना, एट द रेट सेवन लिखा हुआ है ना, ये हैश गायब कर दो, हैश गायब कर दो और माइनस सेवन कर दो, कितना होगा देखो फिफ्टी टू। कितना होगा? फिफ्टी टू। सही है, कितना होगा? फिफ्टी टू। ऐसे ही यहाँ पर आ जाओ, कह रहा है three at the rate nine hash two, हमने हैश को गायब किया तो यानी कि ये तो नाइन्टी टू हो गया, एट द रेट की माइनस लिया है तो माइनस हो गया, तो कितना हो गया? माइनस का एट्टी नाइन, माइनस का एट्टी नाइन। शिबू कुमार कह रहे हैं ये क्वेश्चन नहीं आएगा, एग्जामिनर घर आके बता के गया होगा बेटा आपके, है ना? अरे शिबू ये वाले क्वेश्चन हम देंगे नहीं इस बार, है ना, तो आप मत पढ़ना, ये कह के गया होगा एग्जामिनर घर आकर के। तो हैश को गायब कर दो यानी कि 76 एट द रेट की जगह माइनस लगा दो, का आंसर आ गया 67, ऑप्शन नंबर ए।
ये वाला कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है आप लोगों में? ये क्वेश्चन नहीं आएगा। क्यों भैया? तो बुद्धि लगाओ यार। ये मत बताओ कि आएगा नहीं आएगा। ये बताने का काम मैं देख लूँगा कौन सा क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा, वो मेरा काम है। तुम्हारा काम है जो क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ उसको सॉल्व करना है। ठीक है, तुम्हारा काम ये नहीं है कि पुलकित सर ये बता दो कि ये नहीं आएगा। सही है? साक्षी और मुस्कान आंसर नहीं आ रहे तुम दोनों के। ट्रॉफियाँ बांट रही हो। बहुत बढ़िया, हितेंद्र। एक ही वैल्यू चाहिए सर यहाँ पर। वैल्यू कैसे आएगी? सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर। जोड़ लो कितना हो गया? छत्तीस प्लस कितना? सोलह प्लस उनचास बराबर एक सौ एक। ऐसे ही दो का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर प्लस ग्यारह का स्क्वायर। कितना हो गया? चार प्लस पच्चीस, उनतीस प्लस एक सौ इक्कीस यानी कि डेढ़ सौ। तो यहाँ पर हो गया ए का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर बराबर टू एट्टी नाइन। तो ए का स्क्वायर इक्वल टू हो गया कितना? या पहले प्लस ही कर लो चलो इसको। तो हो गया चौसठ प्लस इक्यासी बराबर टू एट नाइन। तो यहाँ पर ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई? टू एट नाइन माइनस दो हो गया चार और एक पाँच और आठ हो छह चौदह। ठीक है, इसको माइनस किया, नौ में पाँच गए, चार बचे चार बचे, एक बचा। तो ए स्क्वायर की वैल्यू ये हो गई तो ए की वैल्यू कितनी हो गई? Root of one forty four. तो root of one forty four is twelve. तो root of one forty four is twelve, that is option C. इसका आंसर क्या बनेगा? सी बनेगा। इसका आंसर क्या बनेगा? सी बनेगा। ऑप्शन से भी कर सकते थे आप, है ना, कि पाँच का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर, या आठ का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर, या बारह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर प्लस सत्रह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर। आप चाहते तो ऑप्शन से भी कर सकते थे, ठीक है। So you can do it by options also. चलो भैया अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ऐड कर रहा है सिंपली चौदह प्लस बत्तीस यानी कि छप्पन। सिंपली ऐड कर रहा है इसमें तो। ठीक है, बावन प्लस बीस यानी कि बहत्तर। ठीक है तो यहाँ पर हो जाएगा पैंतीस प्लस चौदह that is forty nine so the answer is option D direct addition हो रहे थे यहाँ पर। अगला देखो नेक्स्ट लगाओ लॉजिक कह रहा three star three three at the rate three star three equal to three बताओ भैया, प्यारा लॉजिक है, ध्यान से करना। क्या लॉजिक है बताओ भाई। ठीक है। सर, इसमें पढ़ा छियालीस लिखा था। छियालीस कहाँ लिखा था? देखो, अगर हम एट द रेट को डिवाइड में चेंज कर दें और स्टार को मल्टीप्लाई में तो थ्री बाई थ्री यानी कि one into three is three ऐसे ही forty eight at the rate को डिवाइड में और स्टार को मल्टीप्लाई में तो हो गया बारह तो बारह तीन कितना हुआ? छत्तीस। ऐसे ही यहाँ पर इक्यानवे डिवाइडेड बाई तेरह गुणा दो तो ये हो गया तेरह सत्ते और सात दूनी चौदह। तेरह सत्ते इक्यानवे और सात दूनी चौदह तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी। तेरह सत्ते इक्यानवे, सात दूनी चौदह, यानी कि ऑप्शन डी। सही है? ऑप्शन डी।
चलो एक और देखो इसमें का बनाओ। कह रहा नौ इंटू दो प्लस पाँच कितना? तेईस। ऐसे ही एक इंटू चार प्लस आठ कितना? बारह। तो अगर हमने एकदम से स्टार्टिंग में यही लॉजिक सोचा तो वही गलती जो हम पीछे कर रहे थे, इसमें भी वही गलती जो हम पीछे कर रहे थे। तो जल्दबाजी में एकदम से लॉजिक बिल्कुल मत सोच लेना, ठीक है। जल्दबाजी में एकदम से लॉजिक बिल्कुल मत सोच लेना, जो आपने गलती पीछे करी थी वही गलती आप यहाँ दोहरा दोगे, ठीक है। सो जल्दबाजी में लॉजिक नहीं सोचना है, सुकून से सोचो, बताओ क्या बनेगा। अभिषेक अभी चेक कर लेते हैं तेईसवां क्वेश्चन भी, बताओ क्या बनेगा। ट्वेंटी थ्री में कहाँ गलती हो गई? ट्वेंटी थ्री में कहाँ गलती है बेटा? यहाँ थर्टी फाइव प्लस फोर्टीन लिखा है, थर्टी फाइव प्लस फोर्टीन लिखा है, थर्टी फाइव और फोर्टीन फोर्टी सिक्स कैसे हो सकता है? नौ और पाँच और चार नौ, तीन और एक चार, कैसे हो सकता है ये फोर्टी सिक्स? बताओ जरा कैसे हो सकता है ये फोर्टी सिक्स?
अरे यार, इतनी तो भावनाओं को समझ जाया करो निधि, है ना? वहाँ क्या लिखा है? यहाँ तो 46 होने का संभावना ही नहीं है बेटा। ये अच्छा ये कह रहे हो 46 होगा। हे प्रभु, मैं क्या करूँ, मैं इन बच्चों का क्या करूँ? ये वो वाली गलतियाँ ढूंढते हैं कि अगर मैं यहाँ पर टेबल लिख दूँ ना ऐसे करके, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, और यहाँ अगर मैं धोखे से चौसठ की जगह छियासठ लिख दूँ तो कि गुरुजी ये छियासठ कैसे आ गया, यहाँ तो चौसठ ही आना चाहिए था। अरे तो इतना तो तुम्हें ही पता है चौसठ आना चाहिए था, इतना तो तुम्हें ही पता है वहाँ छियालीस ही है, वो लिख गया होगा छप्पन धोखे से, है ना? तुम मेरा अप्रैल फूल बना सकते हो, मैं तुम्हारा नहीं बना सकता। चलो इसका आंसर नहीं बताया जा रहा, इसका लॉजिक किसी से नहीं बताया जा रहा। पिछले क्वेश्चन में चार की जगह पाँच लिख गया, ये क्यों लिख गया, पहाड़ टूट जाएँगे सर, है ना? इतनी सी फीलिंग्स नहीं समझ रहे, चलो कोई बात नहीं है। इसका लॉजिक नहीं बताया जा रहा किसी से कि इसमें क्या लॉजिक लग रहा है। ये लॉजिक तो ये आप बताओ सर, ये आपका काम है बताना, है ना? बता दो, एक भी बच्चा इसका लॉजिक बता दो भाई साहब, आज चॉकलेट मेरी तरफ से। राहुल शर्मा तुक्केबाजी एबीसीडी कोई भी लगा लेगा, अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ कोई भी कर लेगा। लॉजिक बता दे क्या जा रहा है भाई। उत्कर्ष परमार कतई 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 गलत आंसर है, नहीं आ रहा ना लॉजिक, कुछ नहीं करना था इसमें। 925 लिखा है, इसको रिवर्स करके लिख दो पांच सौ उनतीस, स्क्वायर रूट देख लो तेईस का होता है। 148 लिखा है, इसको उलट के लिख दो 841 होता है, किसका होगा, उनतीस का होगा। एक सौ तिरसठ लिखा है, इसको उलट दो तीन सौ इकसठ होगा, किसका होगा, उन्नीस का। खत्म। ओम नमः शिवाय। कितना सूधा सूधा लॉजिक था, पता नहीं क्या क्या सोच रहे थे। चलो तो Mathematical Operators में यही है। बाकी टेलीग्राम ग्रुप में मैं इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको दूँगा, प्रैक्टिस कर लेना एक्स्ट्रा, डीपीपी तो आपको मिलेगी, है ना। तो Mathematical Operators में कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल टॉपिक था Mathematical Operators ये।
बहुत ही सिंपल जिसे कहते हैं, दिमाग लगाना है हल्का सा, जो तुम्हारे पास कम है थोड़ा, ठीक है। और प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड का यूज़ है, जो कि हम क्लास वन से करते आ रहे हैं, ठीक है। बॉडमास का यूज़ है, जो कि हम क्लास फोर्थ या फिफ्थ से करते आ रहे हैं। तो इसमें कुछ भी नया नहीं था, कुछ भी अलग नहीं था, बढ़िया था ये, ठीक है। चलो भाई, बहुत ही शानदार, सिंपल और मज़ेदार लेक्चर आपका रहा, ठीक है। कल मिलेंगे अब ऑन द सेम टाइम सुबह साढ़े नौ बजे अगले टॉपिक के साथ। ये टॉपिक इतना ही है, इसमें और कुछ नहीं है, इसका कोई अलग से टॉपिक नहीं है, ठीक है। चलिए, तो आज का सेशन इतना ही, तब तक के लिए take care, have a good day, love you all, जय हिंद, जय भारत।